अगर आप सोच रहे हैं कि डिनर में क्या बनाएँ और कल के लंच में क्या बनाएँ, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही यूनिक और स्वादिष्ट रेसिपी शेयर करने वाली हूँ मैं आज। ये राजस्थान की डिश है गट्टे की पुलाव। इसे बनाना है आसान और आसान तरीके से बन के तैयार हो जाती है। लिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो एक कप हम बासमती इंडिया गेट चावल ले लिए हैं। इस चावल से पुलाव बनाते हैं तो देखने में भी अच्छी लगती है और खाने में भी अच्छी लगती है। तो पानी डाल करके चावल को हम दो से तीन बार अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। चावल में पानी डाल करके इसे 20 मिनट के लिए हम भिगो के रख देंगे। इससे क्या होगा कि चावल खिला खिला बनेगी। चावल को साइड में रखते हैं। अब यहाँ पे हम खलबट्टा ले लिए हैं, सूखा मसाला इसमें हम तैयार करेंगे। एक छोटा चम्मच जीरा डाल दिए हैं और साथ में डालेंगे सात आठ दाना काली मिर्च डाल दिए हैं। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच कस्तूरी मेथी। इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच दरदरा कुटी हुई खड़ा धनिया। आप चाहे तो खड़ा धनिया की जगह पे धनिया पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें दो गो लौंग डाल दिए हैं। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं और साथ में डालेंगे आधा चम्मच सौंफ और सभी चीज़ों को दरदरा कूट लेंगे। आप चाहे तो मसाला को मिक्सर जार में भी एक बार घुमा सकते हैं, लेकिन इस तरह दरदरा कूट के लेने से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगी। मसाला को दरदरा कूट लिए हैं, अब इसे साइड में रखते हैं। मिक्सिंग बाउल ले लिए हैं और इसमें हम एक कप बेसन ले लिए हैं। बेसन को छान करके हम ले लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे कूटा हुआ मसाला। आधा छोटी चम्मच इसमें हम क्रश करके जमाइन डाल देंगे। कभी भी बेसन का चीज़ बनाए तो अजवाइन ज़रूर ऐड करें। साथ में ऐड कर देंगे वन फोर चम्मच इसमें हींग। हींग से फ्लेवर बहुत अच्छा आती है बेसन में। आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे कलर के लिए। आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर दिए हैं। आधा चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार। एक चम्मच हम इसमें सरसों का तेल ऐड कर दिए हैं। सरसों का तेल आप नहीं खाते हैं तो इसके जगह पर घी ऐड कर दीजिएगा। एक बड़ा चम्मच इसमें हम दही ऐड कर दिए हैं और वन फोर चम्मच हम खाने वाला सोडा ऐड कर दिए थे फ्रेंड, लेकिन यहाँ पे वीडियो कट गया है एडिटिंग में, इसके लिए सॉरी। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से पहले हम मिक्स करेंगे बिना पानी डाले हुए। उसके बाद में थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एकदम टाइट डो बना के तैयार कर लेंगे बेसन का। राजस्थान का फेमस ये गट्टे का पुलाव है, किसी भी शादी पार्टी में अक्सर बनाया जाता है। गैस ऑन करके सबसे पहले हम पानी गर्म करने के लिए चढ़ा देंगे। तो आधा लीटर हम पानी चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। गट्टे का डो लगाने में दो चम्मच पानी का इस्तेमाल हम किए हैं। बेसन का डो हम ले लिए हैं और इसे हम रोल कर लेंगे और रोल करके इस तरह नाइफ से इसे हम कट लगा लेंगे। आप चाहे तो ऐसे भी इसे काट सकते हैं, लेकिन हम इसे इस तरह करके बनाएंगे। चार भाग कर दिए हैं, एक पोर्शन ले लिए हैं, उसे फिर से हम रोल कर ले रहे हैं पतला सा और इसे हम छोटा-छोटा लोई काट के तैयार करेंगे। छोटा-छोटा लोई बना के तैयार कर लिए हैं। आप इसे लंबा शेप में बनाएं या गोल शेप में बनाएं, ये आपके ऊपर है।
तो इस तरह करके हम जैसे कंचे रहते हैं ना, उस तरह हम गोल गोल बनाएँगे इसे, उसी साइज़ का। आप अपने हिसाब से इसका शेप दे सकते हैं। इस तरह सारा लोई गोल करके हम तैयार कर लेंगे। देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है छोटे छोटे कंचे की तरह। तो पानी में उबाल आ गया है और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और सारे बेसन वाला बॉल को हम डाल देंगे। इसे हम आठ से दस मिनट तक बॉयल कर लेंगे ताकि अंदर तक अच्छे से पक जाए। ये पुलाव है, एकदम सिंपल सा है, इसमें ज़्यादा सब्ज़ी हम ऐड नहीं करेंगे। इस पुलाव का मेन हीरो गट्टा ही है। तो ये देखिए गट्टा फूल फूल के कितने बड़े हो गए हैं और ऊपर बबल्स आ गए हैं और वो पानी के ऊपर आ गए हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे। अच्छी तरह से अंदर तक पक गई है। इसे हम आठ से नौ मिनट तक बॉईल किए थे तो ये अच्छे से अंदर तक बॉईल हो गई है। तब इसे हम निकालते हैं, अब रखते हैं साइड में। अब चलते हैं हम पुलाव बनाने के लिए। तो इसके लिए गैस पे हम पैन चढ़ा दिए हैं। पुलाव बहुत तरीके से बनाए जाते हैं, कढ़ाई में, कुकर में, लेकिन हमें कढ़ाई में पसंद है। तो कढ़ाई में हम एक बड़ा चम्मच घी डाल दिए हैं। घी गर्म हो गई है तो आधा चम्मच जीरा डालेंगे, कुछ खड़ा मसाला डालेंगे। तो एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ा इलायची, दो गो लौंग, दो गो छोटा इलायची डाल दिए हैं। बारीकी चॉप किया हुआ एक चम्मच अदरक हम इसमें डाल दिए हैं और बारीकी कटा हुआ दो चम्मच लहसुन हम इसमें डाल दिए हैं। साथ में डालेंगे दो गो हरी मिर्च बारीकी काट करके। हल्का सा इसे हम रोस्ट कर लेंगे। ध्यान से इसको लगातार चलाते रहिएगा ना जल जाएगी तो जलने का टेस्ट आ जाएगा। अब साथ में हम डाल देंगे दो गो मीडियम साइज़ का प्याज लच्छे में कटा हुआ। प्याज को हल्का सा लाइट कलर आने तक हम भून लेंगे। प्याज में हल्का सा कलर आ गया है तो इसी स्टेज पर हम डाल देंगे आधा कप गाजर और आधा कप फ्रेश मटर हरा वाला। चाहे तो गोभी, बीन्स, शिमला मिर्च ऐड कर सकते हैं अपने मनपसंद। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स करके चला दे रहे हैं। तो एक से दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। इसमें हम ऐड कर देंगे सूखा मसाला, तो आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। आधा चम्मच इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। एक चम्मच इसमें हम बिरयानी मसाला ऐड कर देंगे। आप चाहे तो बिरयानी मसाला ऐड करने का मन ना हो तो आप यहाँ पे पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हैं, किचन किंग मसाला ऐड कर सकते हैं। अब आधा चम्मच हम गरम मसाला डाल दिए हैं। साथ में ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच नमक। ये सब मसाला डालने से थोड़ा टेस्ट बढ़ जाता है। अगर आपके पास में बिरयानी मसाला ना हो तो आप एक चम्मच किचन किंग मसाला डाल दीजिएगा, इससे भी पुलाव में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर दिए हैं और चावल का पानी निकाल करके हम चावल को ऐड कर देंगे। चावल को ज़्यादा चलाना नहीं है, हल्के हाथों से थोड़ा सा इसे मिक्स करना है और तुरंत ही पानी इसमें ऐड करें। तो एक कप हम राइस लिए थे तो यहाँ पे पौने दो कप हम पानी ऐड कर दिए हैं, क्योंकि ज़्यादा पानी ऐड करने से राइस उतना खिला खिला नहीं बनते हैं। ढक करके गैस का फ्लेम लो रखेंगे, उसी में राइस को कुक होने देंगे। तब तक दूसरे गैस पे हम पेन चढ़ा दिए हैं गर्म होने के लिए। पेन गर्म हो गई है तो एक बड़ा चम्मच इसमें हम घी ऐड कर दिए। घी गर्म हो गई है तो जो गट्टे हैं इसे हम सेलो फ्राई करेंगे। आप चाहे तो ये गट्टे को डीप फ्राई भी कर सकते हैं अगर पसंद हो तो। गट्टे का पुलाव ट्रेडिशनली डीप फ्राई करके ही बनाए जाते हैं और ये गट्टे के आप सब्जी भी बना सकते हैं। तो अभी मैं ऐड कर रही हूँ थोड़ी सी काजू, थोड़ी सी किशमिश। इसके साथ अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और सुनहरा कलर आ जाएगा गट्टे के ऊपर। हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब चावल को मैं चेक कर ले रही हूँ तो चावल ऑलमोस्ट पक चुकी है, सत्तर पचहत्तर परसेंट पक चुका है और हल्का सा इसमें पानी है तो हम इसमें ऐड कर देंगे गट्टा और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इसे हम ढक करके दम लगाएंगे। तो पहले से तवा हम गरम करने के लिए चढ़ा दिए हैं गैस पे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और तवे के ऊपर पैन रख करके सात से आठ मिनट तक वापस फिर से हम दम लगाएंगे। अब मैं बनाऊंगी खीरा का रायता। तो इसके लिए एक कप दही ले लिए हैं और दही को बाउल में ट्रांसफ़र कर दिए हैं और थोड़ा सा हल्का पानी डाल करके इसमें हम ऐड कर दिए हैं और इसको अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब हम ग्रेटर ले लिए हैं तो एगो खीरा ले लिए हैं छील करके, एक ठो टमाटर और एगो मीडियम साइज़ का प्याज ले लिए हैं। तो हम ग्रेटर में सभी को बारीकी बारीकी काट के हम डाल देंगे। इसे खीरा का रायता बनाएंगे ना, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो टमाटर को भी काट के हम इसमें डाल दिए हैं और इसे हम चॉप कर लेंगे। क्या होता है कि सभी चीज़ों अच्छी तरह से एक बार में चॉप हो जाती है और बारीकी हो जाती है। हम रायता बनाएंगे। खीरा, टमाटर और प्याज चॉप करके रखे हैं, उसे हम डाल देंगे और कटा हुआ हरा मिर्चा डाल देंगे। आधा छोटी चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच चाट मसाला डाल दिए फ्लेवर के लिए। एक छोटा चम्मच इसमें हम पिसा हुआ चीनी डाल दिए हैं, इससे खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। और एक छोटा चम्मच भुजा हुआ जीरा पाउडर डाल दिए हैं। आधा छोटा चम्मच इसमें हम नमक डाल दिए हैं सफ़ेद वाला। बारीकी काट के धनिया पत्ता इसमें हम ऐड कर दिए हैं। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से इसे हम मिक्स कर देंगे। साथ में डालेंगे आधा नींबू का रस। अच्छे से मिक्स कर देंगे। खीरा दही का रायता बनके तैयार है। अब इसे हम साइड में रखते हैं। इधर पुलाव को आठ मिनट हो चुके थे तो आपको हम दिखा दे रहे हैं मिक्स करके कितना खिला खिला ये चावल बना है पुलाव का। देख सकते हैं कितना देखने में टेम्पटिंग लग रहा है और कितना खिला खिला एक एक दाना बना है पुलाव का चावल। ट्राई कीजिएगा मेहमानों के लिए बनाने का। अगर ख़ुद के लिए भी कुछ अलग सा खाने का मन करे तो बना लीजिए। जो लोग राजस्थान से हैं उन्हें तो पता ही होगा इसे कैसे बनाया जाता है। मैंने तो अपने तरीके से बनाया है इसे। चावल का स्टीम से गट्टा भी इसका सॉफ्ट एकदम बन गया है। हम खीरा के रायते के साथ सर्व किए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक बार गट्टे का पुलाव बना के खाएं और लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं फ्रेंड। बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।